नमस्कार दोस्तों, मैं मृत्युंजय आपका स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल SATHIK PARAMARSH में। और देखिए, आज जो वीडियोस हम लोग लेके आए हैं आप लोगों के सामने, वो खासकर ISO 9001, 2008, 2015 और ISO 14000 2004 के बारे में बात करने वाले हैं। कि देखिए, अगर आप ये सर्टिफिकेशन के बारे में पहले भी अवेयर होंगे हमारी इस वीडियोस के माध्यम से या हमारे जो यूट्यूब पे जो वीडियोस आता है, इससे पहले भी बहुत सारे वीडियोस हमने बनाया है आईएसओ के ऊपर, मगर अभी खासकर ये प्रैक्टिकल चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं, जिसमें देखिए ये Orissa renewable energy development agency है, under the development of energy government of India, और मंचेश्वर इंडस्ट्रियल इस्टेट उड़ीसा। तो इस तरीके का कोई भी गवर्नमेंट कंपनी जब अपना टेंडर निकालती है अपने यहाँ पे कोई सामान सप्लाई करने के लिए, या मान लीजिए आपको टेंडर सर्विसिंग के लिए या अपवर्क के लिए, तो उसमें जो इनका रिक्वायरमेंट होता है वो 9001 2008 प्लस 9000, ISO 14000 2004, ये दो सर्टिफिकेशन जो है वो मस्ट होता है, चाहे वो एनर्जी डेवलपमेंट में हो या फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में हो, या मैक्सिमम 90% जो गवर्नमेंट की कंपनियां हैं और जो टेंडर निकालती हैं उसमें जो रिक्वायरमेंट होता है कि अगर आपकी कंपनी है तो आपके पास कंपनी होना चाहिए, आपके पास आपका जीएसटी होना चाहिए, उद्यम लाइसेंस होना चाहिए, उसके साथ ही आपको सर्टिफिकेशन भी होना चाहिए। ISO 9001 2008 ये पुराना वर्जन है, तो इसकी जगह पे ISO 9001 2015 होना चाहिए, और इसका वर्जन सेम है तो ये ISO 14000 आपके पास होना चाहिए। और ये भी मतलब ये नहीं कि एक्रेडिटेशन विदाउट एक्रेडिटेशन आप लेके CERTIFICATE चले जाएं। जैसे अभी मार्केट में क्या है, 4000 में 5000 में दिखेगा आपको विदाउट एक्रेडिटेशन CERTIFICATE जो है मिलता है, और वो सर्टिफिकेशन विदाउट ऑडिट होता है, विदाउट कोई इंस्पेक्शन होता है। तो उसमें क्या होता है, अगर उस तरीके का डॉक्यूमेंट्स या CERTIFICATE आप लेके जाते हैं तो उल्टा आप फॉर्जरी केस में फंस जाइएगा और गवर्नमेंट उस पर आपको इनवैलिड सर्टिफिकेशन के चक्कर में आपको जुर्माना भी करेगी और कंपनी को ब्लैक लिस्टेड भी करेगी। तो इसलिए अगर आप जब भी सर्टिफिकेशन लेते हैं इस तरीके का, तो आप चेक कर लीजिए कि वैलिड ORGANISATION से लीजिए और जो वैलिड ऑडिट के साथ लीजिए, प्लस जो आईएफ में एक्रेडिटेड है और एक्रेडिटेड में अपना सर्टिफिकेशन चेक करके लीजिए। तभी जो होगा, अगर आप किसी गवर्नमेंट के ऐसी कंपनी में, चाहे वो रिन्यूएबल एनर्जी का हो, चाहे फॉरेस्ट का हो, चाहे इरिगेशन डिपार्टमेंट का हो, चाहे ई टेंडरिंग का हो, आप ऐसा किसी भी कंपनी में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं और पार्टिसिपेट करके भाग ले सकते हैं, ताकि आपको जेन्युइनली काम मिले और आपकी कंपनी ब्लैक लिस्टेड ना हो। आशा करता हूं दोस्तों, आज का जो वीडियोस था हमने आईएसओ के ऊपर दिखाया आपको कि गवर्नमेंट कंपनी तक को आईएसओ की ज़रूरत पड़ती है, तो आप तो प्राइवेट कंपनी है, आपको अपना सिस्टम या चीज़ें बनाने के लिए आपको गवर्नमेंट से पहले ये लेना चाहिए, ताकि आपकी कंपनी की क्रेडेंशियल और मार्केट वैल्यू हमेशा बरकरार रहे मार्केट में। आज के लिए इतना ही दोस्तों, नमस्कार।